Hello everyone, welcome to Adda247 school. मैं राजेंद्र सांखला। इस सेशन में हम लोग कृतिका भाग दो का अध्याय संख्या एक शिव पूजन सहाय द्वारा रचित mata ka aanchal नामक अध्याय पढ़ेंगे। और यह हमें सभी को पता हो गया होगा क्योंकि हमने पार्ट फर्स्ट पढ़ लिया है। तो mata ka aanchal है वह किस उपन्यास से लिया गया है? वह लिया गया है देहाती दुनिया, जिसका प्रकाशन कब होता है? 1926 अर्थात 1926 ईस्वी में होता है। तो इस सेशन में हम लोग क्या देखने वाले हैं? इस सेशन में हम लोग mata ka aanchal, mata ka aanchal जो कहाँ से लिया गया है? देहाती दुनिया से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है? देहाती दुनिया, जिसका भाग फर्स्ट पढ़ेंगे हम लोग। ठीक है, अब तस्वीर से आपको पता लग ही रहा होगा कि mata ka aanchal मतलब माता की ममता, माता का स्नेह, माता का प्रेम, माता का लाड दुलार प्रेम, किस प्रकार से वह बच्चों को लोरी सुना सुनाते सुनाते हुए किस प्रकार से उसे खाना खिलाती है। और यह सब जो लिखा है शिवपूजन सहाय जी ने, वह एक ग्रामीण अंचल को लेकर के ग्रामीण जीवन का चित्रण करते हुए साथ में ही लोक जीवन यानी लोक भाषा, यहाँ तक कि ग्रामीण जीवन ही नहीं वहाँ की भाषा का भी इन्होंने प्रयोग किया है। जैसे कुछ शब्द ऐसे आएंगे जो हमारी ग्रामीण भाषा से जुड़े हुए होंगे, जैसे तड़के हो गया, ठीक है, हाँ, जैसे ज्योनार हो गया, जैसे जीमना हो गया, ऐसे बहुत सारे शब्द आपको यहाँ दिखाई देंगे। जैसे त्रिपुंड हो गया, इस प्रकार से बहुत सारे शब्द दिखाई देंगे। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे। अब इससे जितने भी इस अध्याय जितने भी संबंधित जितने भी अभ्यास प्रश्न जुड़े हुए हैं उन सभी के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। यह हमने पहले फर्स्ट पार्ट यानी कि पहले ही वीडियो में हमने देख लिया था। इससे पहले वाले वीडियो हमने देखा कि जीवन पूरे परिचय देख लिया हमने माता शिवपूजन सहाय जी का, और इसके सारांश के बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया। ठीक है, तो यह सब हमें कहाँ मिलता है? यह सब हमें मिलता है हमारी पाठ्य पुस्तक जिसका नाम है कृतिका भाग दो। क्या नाम है बच्चों? कृतिका भाग दो, जिसका कक्षा दस की कृतिका भाग दो पुस्तक का नाम है। अध्याय संख्या एक है, जिसके लेखक का नाम क्या है? शिवपूजन सहाय। कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब आपसे पूछा जाए कि mata ka aanchal नामक जो कृतिका कृतिका भाग दो में अध्याय संख्या एक दिया हुआ है, जिसके लेखक का नाम क्या है, तो बताइए लेखक का नाम क्या है? लिखा हुआ है वैसे तो, लेकिन आंसर क्या है? शिवपूजन सहाय लिखा हुआ है वो तो, ठीक है, और शिवपूजन सहाय जी हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब हम क्या पढ़ने वाले हैं? mata ka aanchal, जो हमारा मूल पाठ है। लेकिन मूल पाठ पढ़ने से पहले थोड़ा सा मैं सारांश के बारे में बता दूं आप लोगों को, जिसे बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा कि mata ka aanchal वैसे वैसे तो मैंने बता दिया था, वह एक बार वापस देख लीजिए जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, क्योंकि आप लोगों को याद करवाना ही तो हमारा उद्देश्य है।
आपको 100% नंबर दिलाना है तो हमारा उद्देश्य है। बस आप तो देखते जाइए, पढ़ते जाइए और पूरा कंप्लीट देखें, क्योंकि एक शब्द को मैं एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार रिपीट करता हूं जब तक तुम्हें याद न हो जाए। तो mata ka aanchal शिव पूजन सहाय के उपन्यास देहाती दुनिया से लिया गया है। कहाँ से लिया गया? देहाती दुनिया। और देहाती दुनिया का प्रकाशन कब होता है? 1926 ईस्वी में प्रकाशित देहाती दुनिया को हिंदी का पहला आंचलिक उपन्यास भी माना जाता है। ये बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न बनेंगे, ध्यान रखना। इतना ही नहीं, स्मरण शिल्प में लिखा गया हिंदी का पहला उपन्यास भी माना जाता है। ध्यान रखना, ऐसा नहीं कह सकते हम लोग कि हिंदी का पहला आंचलिक उपन्यास है। यहाँ तक भी इनको कहा जाता है कि स्मरण शिल्प में लिखा गया पहला उपन्यास भी इन्हें माना जाता है। किसे? देहाती दुनिया को, जिसका प्रकाशन कब होता है भाई? 1926 ईस्वी में प्रकाशन होता है। इस उप-, उपन्यास में या जो mata ka aanchal दिया हुआ है, इस अंश में ग्रामीण जीवन का चित्रण, साथ में ग्रामीण जनता की भाषा का प्रयोग किया। ऐसा ही नहीं कि ग्रामीण जीवन का ही चित्रण किया गया, साथ में ऐसा भी है ग्रामीण जीवन की भाषा का भी इन्होंने प्रयोग किया है। किस प्रकार से गांव में लोग भाषा का प्रयोग करते हैं। लेखक ने उपन्यास की भूमिका में यह संकेत दिया कि ठेठ से ठेठ देहाती, अपढ़ अर्थात अनपढ़, बिना पढ़ा हुआ, गंवार आदमी, निरक्षर हलवाया, मजदूर आदि भी इसकी भाषा को आसानी से समझ सकते हैं। कैसा भी इंसान हो, ठेठ गंवार देहाती कैसा भी हो, वह भी इसकी भाषा को समझ सकता है। तो यही नहीं, ग्रामीण जीवन का चित्रण ही नहीं, ग्रामीण जनता की भाषा का भी इन्होंने प्रयोग यहाँ किया है। जैसे मैं कुछ शब्द बता दूं आप लोगों को, जैसे कि मैंने अभी बताया था कुछ समय पहले, तड़के, ज्योनार, ज्योनार, जीमना, त्रिपुंड, ऐसे बहुत सारे शब्द आएंगे जो हमारी ग्रामीण भाषा के शब्द हैं। और यह उपन्यास किस शैली में लिखा गया है? आत्मकथात्मक। इसका मतलब हमें यही समझ में आ गया कि लेखक ने अपने बारे में यहाँ लिखा है। आत्मकथात्मक शैली में रचे गए उपन्यास का कथा शिल्प अत्यंत मौलिक और क्या है, प्रयोग धर्मी है। शिशु चरित्र भोलानाथ, जो लेखक के बचपन का नाम था, कथानक का दृष्टि बिंदु, यानी कि इस अंश के जो यह उपन्यास है देहाती दुनिया, इसके कथानक का दृष्टि बिंदु क्या है? शिशु चरित्र है, वो क्या नाम उसका? भोरा, भोलानाथ। इसके अंतर्गत क्या-क्या मिलता है हमें? बालकों के खेल, कौतूहल, माँ की ममता, पिता का दुलार, लोकगीत आदि अनेक प्रसंग इसमें शामिल हैं। यानी ऐसे बहुत सारे प्रसंग इन्होंने शामिल किया है। बच्चों के खेल, किस पर बच्चे बचपन में कैसे कैसे खेल खेलते थे, किस प्रकार से वो कौतूहल जिज्ञासापूर्ण, मतलब वो, आ, जब कोई डरते थे तो किस प्रकार आश्चर्यचकित होता था, किस प्रकार से माँ अपने बच्चों से प्रेम करती थी, किस प्रकार पिता अपने बच्चों से दुलार लाड प्यार करता था, वो सब प्रसंग इसमें हमें मौजूद हैं। और साथ में संसार के उस ग्राम-, ग्रामीण में कैसे कैसे गीतों का प्रयोग किया जाता था, उन सभी का प्रयोग हमें यहाँ मिलता है। बाल, यहाँ बाल मनोभावों की अभिव्यक्ति करते करते लेखक ने तत्कालीन समाज के पारिवारिक परिवेश का, यही नहीं लेखक ने अपने जीवन के बारे में ग्रामीण जीवन चित्रण के अलावा भी क्या किया है कि गांव में किस प्रकार से उसमें एक परिवार अपना किस प्रकार से अपना जीवन यापन करता था, उसके परिवेश के बारे में भी यहाँ लिखा गया है। अब देखिए मूल पाठ। अब मूल पाठ आपको दिखाई दे रहा है क्या, जहां लड़कों का संग तहां बाजे मरदंग। जहां बहुत सारे लड़के होंगे वहां वाद्य यंत्र तो बजेंगे, ढोल नगाड़े तो बजेंगे। जहां बुड्ढों का संग वहां खर्चे का तंग। आपको पता है जब कुछ नालायक बच्चे बच्चियां माता पिता की जो संतान होती है ऐसे होते हैं कि जब माता पिता बूढ़े हो जाते हैं तो कहते हैं कि इतना खर्चा हम इनका कहाँ से उठाएंगे। नालायक होते हैं वो लोग। ऐसा नहीं करना चाहिए। अरे तुम लोगों को उन्होंने जन्म दिया है तो उनको हमेशा हथेली पे नहीं सर पे रखो, हमेशा उनको कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। तो कहा है जिस प्रकार गांव में ऐसा होता है तो ऐसा लेखक ने जैसा उस समय देखा है तो ऐसा लिखा है। लेखक गलती नहीं है यहाँ पे, तुमसे लेखक गलती है, लेखक ने ऐसा देखा भी है। तो क्या करें, जहाँ लड़कों का समूह होता है वहाँ डोल नगाड़े नर्द वाद्य यंत्र बहुत सारे बजते रहते हैं। आहा हुल्लड़ वाद्य यंत्र, जैसे डीजे बोलते हैं जी, डीजे बजता है, ऐसे इस प्रकार से वहाँ बजते रहते हैं। जहाँ बुड्ढों का संग तहाँ खर्चे का संग। और जहाँ बुड्ढों का समूह हो जाता है, जहाँ कई लोग परिवार में या गाँव में बुढ़े हो जाते हैं तो खर्चे में भी तंगाई आ जाती है। कहते हैं कि ये बुढ़ा बहुत ज़्यादा खर्च करवाता है, ये नहीं पता नालायक तो जब तू जब से तू जन्म हुआ तब से तुम्हें तुम्हारी शादी करने तक कितना खर्चा किया है, उतना खर्चा तो ये लेंगे भी नहीं तुमसे। लेकिन अब लेखक उस समय तत्कालीन समय में, यानी उस समय जैसा होता था बुड्ढों के साथ में, यानी वृद्ध व्यक्ति के साथ में, वैसा उन्होंने लिखा है। हमारे पिता तड़के तड़के यानी सुबह उठकर निबट नहाकर यानी नहा धो करके पूजा करने बैठ जाते थे। लेखक क्या कह रहे हैं कि हमारे पिता यानी मेरे पिता सुबह उठ करके जल्दी से सुबह नहा धो करके पूजा करने के लिए बैठ जाते थे। हम बचपन से ही उनके अंग लग गए, माता से केवल दूध पीने तक का नाता था। लेखक कह रहे हैं कि हम बचपन से ही उनके अंग, जैसे अंतरंग मित्र होता है ना, ऐसे साथी की तरह हम उनके मित्र हो गए थे, यानी कि उनके अंगों के, उनके मतलब उसके, उनके लाड प्यार में इतने घुल मिल गए थे कि माता से संबंध केवल क्या था, जब भूख लगती तो दूध पीने के लिए जाते थे आंचल में जाकर के, बस दूध पिया फिर पिता के साथ में आ गए। यहाँ तक भी बच्चा पिता के साथ ही सोता है बाहर के बरामदे में, इसलिए पिता के साथ ही हम भी बाहर की बैठक में ही सोया करते थे। कि मां से संबंध केवल क्या था, दूध पीने तक का नाता था। नाता यानी संबंध, नाता यानी संबंध था, यानी कि माता से तो केवल जब भूख लगती, जब केवल दूध पीने दूध पीने के लिए आते थे उनके पास, बस इतना ही संबंध था। और किन के पास रहते थे हमेशा, रात को दिन को, क्योंकि बचपन से हम उनके अंग लग गए थे, उनके साथ खेलने लग गए थे, वो मेरे एक दोस्त के साथ, मित्र के साथ, यानी मित्र बन गए थे हमारे वो बचपन में, तो हम अंग लग गए उनके, तो हम उन्हीं के साथ बाहर की बैठक में सोया भी करते थे।
तो आपको दिखाई दे रही है माँ है अपने बच्चे को लेकर किस प्रकार से कि उन्हें खाना खिला रही है, किस प्रकार ऐसे ही माँ बैठाती है बच्चों को। आपने भी देखा होगा कि बच्चे होते हैं ना, एक घर के दुलारे होते हैं, पूरे घर को खिला देते हैं वो लोग, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा। आगे देखिए, वह अपने साथ ही हमें उठाते, यानी कि पिता, लेखक कह रहे हैं कि वह अपने साथ ही हमें उठाते, मतलब वे अपने साथ ही मुझे उठा लेते थे सुबह, साथ ही नहला धुलाकर पूजा पर बिठा लेते थे, यानी साथ में ही अपने साथ ही मुझे नहला लेते थे और पूजा में बिठा लेते थे। हम भभूत का तिलक लगा देने के लिए उनको दिक करने लगे, यानी कि यानी कि कहते हैं ना कि भभूत लगाना, ऐसे त्रिपुंड लगाना कि हम उनके लिए क्या करें, दिक करने लगते थे। कुछ हंसकर, कुछ झुंझलाकर, कुछ डांटकर वह हमारे चौड़े लिलार में त्रिपुंड कर देते थे। यानी कि जब वो जिद करते, वो सॉरी, जब वो मना करते कि मैं त्रिपुंड नहीं लगवाऊंगा, नहीं लगवाऊंगा, भभूत भोलानाथ उसीलिए कहा गया उसके बचपन का नाम, तो वो क्या करते, कुछ तो हंस करके पिता, कुछ झुंझला करके और कुछ डांट करके वे हमारे चौड़े लिलार, लिलाटे चौड़े ललाट पर, चौड़े ललाट पर क्या लगाते थे, त्रिपुंड कर देते थे, यानी त्रिपुंड लगा देते थे। हमारे लिलार में भभूत खूब खुलती थी, यानी कि खूब चमकती थी, खूब खिलती थी। हमारे ललाट पर जो भभूत लगाते हमारे पिता पूजा के समय, तो हमारे बहुत ही खिलती थी। सिर में लंबी लंबी जटाएं थी और सिर में लेखक की लंबी लंबी क्या थी, बाल थे, बहुत बड़े बड़े बाल थे। तो समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए इसमें। भभूत रमाने से हम खासे बम भोला बन जाते हैं, यानी कि लेखक कहते हैं कि जैसे हमारे सिर में भभूत लगा देते पिता, तो हम क्या बन जाते थे, बम भोला बन जाते, यानी शिव शंकर जी, शंकर भगवान जैसे बन जाते थे। पिताजी हमें बड़े प्यार से भोलानाथ कहकर पुकारा करते थे, और पिताजी हमें बड़े प्यार से क्या कहते थे, भोलानाथ पुकारा करते थे। यानी कि अभी हमने बटा पढ़ा, इससे पहले वाले वीडियो में जीवन परिचय पढ़ा, जब हमें बताया भी था कि लेखक के बचपन का नाम, लेखक के बचपन का नाम यानी शिव पूजन सहाय के बचपन का नाम क्या था, भोलानाथ था। वैसे उनका नाम क्या था, तारकेश्वर नाथ था, पर असल में हमारा नाम तारकेश्वर नाथ था। क्या नाम था, तारकेश्वर। तो याद रखना कि शिव पूजन सहाय का असल में नाम बचपन में तारकेश्वर नाथ था, लेकिन बिचा पिता बचपन में उन्हें भोलानाथ कहकर पुकारते थे। क्यों? क्योंकि उन पर त्रिपुंड भभूत लगाते थे तो वो भोला शंकर जैसा दिखाई देते थे। हम भी उनको बाबूजी कहकर पुकारा करते और माता को मैया, यानी माता को तो मैया कहते और पिता को क्या कहते, वो बाबूजी कहकर पुकारा करते। लेखक बताते हैं कि हम बचपन में अपने पिता को बाबूजी और माता को मैया कहकर के पुकारा करते थे।
जब बाबूजी रामायण का पाठ करते तब हम उनके बगल में बैठे बैठे आईने में अपना मुँह निहारा करते थे। यानी कि जब बाबूजी पूजा करने बैठते तो जब रामायण का पाठ करते तो हम क्या करते, एक दर्पण शीशा लेते और हम हम अपना चेहरा उसमें देखते रहते। यानी आईना आईना होता शीशा, दर्पण में अपना मुँह निहारा करते। निहारना यानी कि देखना, कहने का तात्पर्य क्या है। तो जब बाबूजी रामायण का पाठ करते तब लेखक क्या करता, अपने चेहरे को निहारा करता था। जब वह हमारी ओर देखते तब हम कुछ लज्जा कर और मुस्कुराकर आईना नीचे रख देते और वह भी मुस्कुरा पड़ते थे। कहने का तात्पर्य क्या है कि जब पिता रामायण का पाठ करते तो हम आईने में अपना चेहरा देखा करते थे और जब पिता हमारी ओर देखते तो कुछ हम लज्जा देते, कुछ मुस्कुरा देते और आईना नीचा नीचे रख देते मुस्कुरा करके। यानी कि जब पिता देखते हैं तो पिता देखते हैं, बचपन में आपको भी याद आया होगा, आपको भी ऐसा देखा होगा, पिता ने जब आप शीशे में देख रहे होते तो पिता ने मजाक किया होगा तो आप लज्जा करके मुस्कुरा के शीशे को अंदर नीचे रख देते होंगे। और ऐसा ही लेखक के साथ हो रहा है। पूजा पाठ कर चुकने के बाद राम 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 लिखने लगते हैं, यानी कि जो राम का नाम है, यानी कि राम राम, जो राम नाम लिखते हैं ना, राम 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 नाम नाम लिखते हैं, तो इस प्रकार से पूजा पाठ करने के बाद में वो क्या करते, राम राम नाम लिखते रहते। अपनी एक रामनामा बही में वहीं पर अजार राम नाम लिखकर उसे पाठ करने के लिए पाठ उसे पाठ करने की पोथी के साथ बांध कर रख देते। यानी कि एक रामनामा बही बना देती जो रोजाना हजार राम नाम लिख करके उसे पाठ करने की पोथी के साथ बांध कर रख देते थे। देखो कितने बड़े एक कहते हैं ना पूजा पाठ करने वाले व्यक्ति थे उनके पिता। इन रोजाना हजार नाम लिखना भी बहुत बड़ी बात है। एक रामनामा वही बना दी थी उन्होंने और फिर पाठ करने की पोथी के साथ उसे बांध कर रख देते थे पूजा करने के बाद में। फिर 500 बार कागज के छोटे छोटे टुकड़ों पर राम नाम लिखकर आटे की गोलियों में लपेटते और उन गोलियों को लेकर गंगा जी की ओर चल पड़ते। देखो यानी कि 500 बार कागज के छोटे छोटे टुकड़े, यानी 500 बार, यानी 500 कागज के छोटे छोटे टुकड़े बनाते, उसमें राम नाम लिखते और फिर उसमें आटे की गोलियां लपेट करके उन, उनको गंगा जी जाते और मछलियों को डालते, मछलियों के पेट भरने के लिए। देखो कितनी अच्छी बात है। पूजा करते, रामायण पाठ करते, उसके बाद राम नाम, एक रामनामा बही बनाई, उसमें हजार लगभग नाम लिखते, फिर 500 बार राम नाम लेकर उसको टुकड़े टुकड़े करते, फिर उसमें छोटे छोटे आटे की गोलियां रखते, फिर उसे गंगा जी ले जाते, गंगा जी लेकर मछलियों को गाना खिलाते थे, उनका पेट भरते थे। देखो पिता है, बच्चा दिख ही रहा है और उन्हें डाले पर किस प्रकार से खिला रहा है। तो आपको भी याद आ रही होगी अपने पिता की, तो देख लो कितना अच्छा एक छाया चित्र तस्वीर है जो पिता अपने बच्चे को अब कभी कंधे पे बैठा लेते होंगे, कभी इस कंधे पे, कभी उस कंधे पे, बच्चा खेलता रहता, कभी कुछ करता। तो कहते हैं ना बच्चे के हाथ एक मुलायम होते हैं, जहाँ भी रखे जाते हैं अपने शरीर में तो अच्छा, बहुत ही अच्छा महसूस होता है। तो खिला रहे हैं। उस समय भी हम उनके कंधे पर विराजमान रहते हैं। देख लो कंधे पर रहते थे, लेकिन अब तो डाली बैठा रखा है पेड़ की पे। जब वह गंगा में एक एक कर आटे की गोलियां फेंककर मछलियों को खिलाने लगते, तब भी हम उनके कंधे पर ही बैठ बैठे बैठे आशा करते। यानी कि जब वो 500 बार जो गोलियां बना के लाए थे ना आटे की, तो उन कागज़ में लपेट कर राम नाम लिख करके उनको गोलियों को जब फेंकते इस प्रकार से, तब भी वो कंधे पर बैठे रहते और मैं देखता रहता। लेखक कह रहे हैं कि मैं देखता रहता उनके कंधे पर बैठ कर मैं ऐसा करता था मछलियों को देख देख करके। जब वह मछलियों को चारा देकर घर की ओर लौटने लगते, तब बीच रास्ते में झुके हुए पेड़ों की डालों पर हमें बिठाकर झुला झुलाते थे। ये जो है ना, ये ये यानी जब वो आते थे तो जब झुलाते थे पेड़ों की डाल पर। आई बात समझ में नहीं आई? आ गई। यानी कि जब वह मछलियों, यानी जब पिताजी यानी मेरे बाबूजी मछलियों को चारा देकर घर की ओर लौटने लगते, तब बीच रास्ते में झुके हुए पेड़ों की डालों पर हमें बैठाकर झूला झुलाते थे। कभी कभी बाबूजी हमसे कुश्ती भी लड़ते, और कभी कभी बचपन में बाबूजी हमसे क्या करते, कुश्ती भी लड़ते। क्या करते? कुश्ती ऐसी नहीं होती भाई, कुश्ती दाव पेज होता है, ठीक है। हाँ, वह शिथिल होकर हमारे बल को बढ़ावा देते और हम उनको पछाड़ देते। अब पिता बच्चे को खुश रखने के लिए झूठ मूठ खुद ही क्या हो जाते, हार जाते, यानी कि पुत्र जीत जाता। तो वो क्या होता कि वो शिथिल होकर के, यानी मुलायम होकर के, कोमल होकर के हमारे बल को बढ़ावा देते हुए, यानी हमारे बल को, यानी कि खुद ही अपने हाथ से उन्हें उठाते अपने शरीर पर और हम उनको पछाड़ देते। वह उतान पड़ जाते, यानी उतान यानी पीठ के बल। उतान क्या होता है? पीठ के, पीठ, पीठ के बल लेटना। उतान क्या होता है? पीठ के बल, यानी जैसे ही वो हम उसे उन्हें पछाड़ देते तो वो पीठ के बल इस प्रकार से गिर जाते, हम उन्हें पछाड़ देते। हम उनकी छाती पर चढ़ जाते और हम क्या करते, उनकी छाती पर, पेट पर आ जाते थे। जब हम उनकी लंबी लंबी पूंछें, मूछें उखाड़, मूछें उखाड़ने लगते, तब वह आस्ते आस्ते हमारे हाथों को मूछों से छुटाकर उन्हें चूम लेते थे। यानी कि जब वो छाती पर बैठते, उनकी मूछों को पकड़ पकड़ के, ऐसे मूछें होती थी, उन मूछों को ऐसे पकड़ पकड़ के खींच देते थे, तो वो हमारे हाथों को छुटा करके क्या कर लेते थे, चूम लेते थे। ये है पिता का दुलार।
फिर जब हमसे खट्टा मीठा चुम्मा मांगते तब हम बारी बारी कर अपना बायां और दाहिना गाल उनके मुँह की ओर फेर देते। यानी कि फिर वो क्या करते, खट्टा मीठा चूमा मांगते तो हम क्या करते, कर्म से क्या करते, बारी बारी से बायां और दायां, यानी हम ये कह सकते हैं खट्टा तो बायां, खट्टा तो क्या हो गया बायां, और मीठा क्या हो गया दायां पर क्या लेते वो चुम्मा लेते थे। बाएं का खट्टा देखो आ गया, बाएं का खट्टा चुम्मा लेकर जब वे दाहिने का मीठा चुम्मा लेने लगते तब हम दाढ़ी या मूछ हमारे कोमल गालों पर गड़ा देते थे। यानी कि जब वो चुम्मा लेते तो बाएं गाल पर तो खट्टा चुम्मा लेते थे और दाएं गाल पर मीठा चुम्मा। जब बाएं गाल पर ले लेते थे, जब दाएं गाल लाते तो उनकी मूछें दाढ़ी है ना हमेशा गड़ जाती थी, हमारे गालों पर गड़ा देते थे। हम झुंझलाकर फिर उनकी मूछें नोचने लगते और हमें गुस्सा आता, झुंझलाते फिर उनकी मूछों को नोचने लगते। इस पर वह बनावटी रोना रोने लगते और हम अलग खड़े खड़े खिलखिलाकर हंसने लग जाते। और वो जो जैसे हम उनकी मूछों को झुंझलाकर खींचते तो झूठ मूठ क्या करते, रोने लगते और हम खिलखिलाकर क्या होते, हंसने लगते। यही होता है पिता का प्यार। अभी माता का प्रेम ही आएगा, ये तो पिता का प्यार चल रहा है, अभी माता का भी आएगा। उनके साथ हंसते हंसते जब हम घर आते तब उनके साथ ही हम भी चौके पर खाने पर बैठते। यानी कि जो चौका होता है आंगन, चौका क्या होता है आंगन। यानी कि जब हम उनके साथ हंसते हंसते जब हम घर आते तो उनके साथ ही हम चौके यानी आंगन आंगन में खाने के लिए बैठते थे। फिर बोलते मैया भूख लग रही है, खाना लाओ। वह हमें अपने ही हाथ से फूल के एक कटोरे में गोरस और भात सान कर खिलाते। गोरस और भात सान कर खिलाते, सान कर होता है मिलाकर, मिलाकर खिलाते। यानी कि वो हमें फूल के कटोरे में गोरस और भात क्या करते, मिला करके खिलाते थे। जब हम खाकर अफर जाते, यानी अफरना क्या होता है, ज्यादा खा लेना, ज्यादा खा लेना, यानी पेट में ज्यादा खा लेना, उसे अफरना बोलते हैं। जब हम खाकर अफर जाते तब मैया थोड़ा और खिलाने के लिए हट करती। हट यानी जिद, हट यानी क्या होता है, जिद करती। यानी कहने का तात्पर्य क्या है, जब हम ज्यादा खा लेते, सॉरी जब हम खाना खा लेते तो हमारा पेट अफरने लगता, अफरने लगता तो माँ मैया आती, यानी माँ आती, मैया को, माता को मैया बोलते थे, थोड़ा और खिलाने के लिए वो क्या करती, जिद करती थी। वह बाबूजी से कहने लगती, आप तो चार चार दाने के कोर बच्चे के मुंह में दे देते जाते हैं, इससे वह थोड़ा खाने पर ही थोड़ा खाने पर भी समझ लेता है कि हम बहुत खा गए।
आप खिलाने का ढंग नहीं जानते, बच्चे को भर मुँह कोर खिलाना चाहिए। यानी क्या कह रही है कि आपको बच्चों को खिलाना नहीं आता है, आप तो चार पांच दाने लेकर के चार चार दाने उसके मुंह में देते हो, आपको तो उसको ऐसे इसी प्रकार से करके ऐसे डालना चाहिए कि भर कर के मुँह मुट्ठी भर कर फिर उन्हें खिलाना चाहिए जिससे उनका पेट भर जाए। जब तुम चार चार दाने उन्हें खिलाते हो तो बच्चा सोचता है कि मैंने बहुत ज़्यादा खा लिया है और झूठ मूठ उसका पेट भरने की कोशिश करता है। लेकिन आपको खिलाना नहीं आए, आपको भर मुँह कोर उनको खिलाना चाहिए। माँ कह रही है किससे? उसके पिता से, यानी कि भोलेनाथ या तारकेश्वर नाथ के पिता से कह रही है। जब खाएगा बड़े बड़े कोर तब पाएगा दुनिया में ठोर। यानी कि जब बड़े बड़े कोर खाएगा तभी तो दुनिया में अपनी जगह स्थान बना पाएगा। देखिए मैं खिलाती हूँ, अब माँ खिला रही है, अब माँ का प्यार है। मर्दुए क्या जाने कि बच्चों को कैसे खिलाना चाहिए और महतारी के हाथ से खाने पर बच्चों का पेट भी भरता है। ये बात तो सही है। मर्दुए यानी मर्द, माँ अब व्यंग रूप में कह रही है आ, उनके पति के बारे में या उनके पिता के बारे में कि, कि मर्द क्या जाने बच्चों को कैसे खिलाया जाता है। महतारी, यह महतारी माँ के लिए आया है, माता जी के लिए आया है, भोलानाथ की माता ने लेखक की माता के लिए। और महतारी के हाथ से खाने पर बच्चों का पेट ही बढ़, ये बात तो सही है। यानी कि माँ जब अपने हाथों से जब नवाला डालती है बच्चे के मुंह में तो पहले नवाले में ऐसा लगता है कि पेट भर गया है और वह इतना खा लेता है, इतना पिता के हाथ से या स्वयं के हाथ से नहीं खाता। ये होता है माँ का प्रेम, माँ का स्नेह, माँ का प्यार होता है। तो इसमें आपको पता है बालकों का खेल, कौतूहल, माँ की ममता और पिता का दुलार आदि को स्पष्ट किया गया है। यह कहकर वह थाली में दही भात शांति, यानी शांति यानी मिलाती, दही भात मिलाती और अलग अलग तोता, मैना, कबूतर, हंस, मोर आदि की बनावटी नाम से कोर बनाकर यह कहते हुए खिलाती जाती कि जल्दी खा लो नहीं तो उड़ जाएंगे। पर हम उन्हें इतनी जल्दी उड़ा जाते थे कि उड़ने का मौका ही नहीं मिलता था। यानी कि माँ क्या कहती, ले जल्द जल्दी खा, तोता आ जाएगा, नहीं तोता खा जाएगा, मैना खा जाएगा, कबूतर, हंस, मोर, ये बनावटी नाम कहते कि ये जल्दी सी खा ले वरना ये खा के चले जाएंगे। लेकिन हम उन्हें इतना मौका नहीं देते थे, हम उन्हें जल्दी जल्दी से क्या करते, उड़ा देते थे और उड़ने का मौका ही नहीं मिलता था। तो क्या कहती है माँ, करती है यह कहकर माँ वह थाली में क्या कहकर कि मर्द भी बच्चों को खिलाना नहीं जानते और माँ के पेट से बच्चे का पेट भर जाता है। फिर कहती है माँ यह कहकर वह थाली में, यानी लेखक कह रहा है कि माँ यह कहने के बाद में थाली में दही भात शांति और अलग अलग तोता, मैना, कबूतर, हंस, मोर, तोता, मैना, कबूतर, हंस, मोर आदि के बनावटी नाम से कोर बनाकर यह कहते हुए खिलाती जाती कि जल्दी खा लो नहीं तो उड़ जाएंगे वो। पर हम उन्हें इतनी जल्दी उड़ा जाते थे कि उड़ने का मौका ही नहीं मिलता था। जब हम सब बनावटी चिड़ियों को चट कर जाते थे तब बाबूजी कहने लगते, अच्छा अब तुम राजा हो।
जाओ खेलो। यानी कि जब वो छोटे छोटे कोर बना देती कि भाई ये तो तोता, ये मोर, ये चिड़ी, ये आपका मैना, ये कबूतर, ये हंस, इस प्रकार से, तो तोता, मैना, कबूतर, हंस, मोर, ऐसे पांच नाम आए तो पांच ही लिख लो। ऐसे छोटे छोटे कोर बनाती और उनके मुंह में, और वो जल्दी से चिड़ियों को चट कर जाते। तब बाबूजी कहने लगते क्या अच्छा अब तो तुम राजा हो, जाओ खेलो। अब बच्चा खेलने जाता है बाहर। बस हम उठकर उछलने कूदने लगते। और ऐसे ही पिताजी जब ऐसे ही कह देते कि अब जाओ तुम राजा हो, अब तुम खेलो, तो हम उठकर उछलने कूदने लगते। फिर रस्सी में बंधा हुआ काठ का घोड़ा लेकर नंग दड़ंग बाहर गली में निकल जाते। यानी कि रस्सी से बंधा हुआ काठ का घोड़ा, काठ यानी लकड़ी, काठ यानी क्या होता है लकड़ी, लकड़ी का घोड़ा नंग दड़ंग बाहर गली में, यानी नंगे ही पैर बाहर निकल जाते खेलने के लिए। जब कभी मैया हमें अचानक पकड़ पाती तब हमारे लाख छटपटाने पर भी एक चुल्लू कड़वा तेल हमारे सिर पर डाल ही देती थी। कड़वा तेल यानी होता है सरसों का तेल। कड़वा तेल क्या होता है? सरसों का तेल, सरसों का तेल, ठीक है। यानी कि जब कभी मैया हमें अचानक पकड़ लेते यकायक, यानी अचानक जब हम खेलने के लिए जाते, यानी काठ का घोड़ा लेकर नंग धड़ंग बाहर बाहर गली में खेलने जाते, तो माँ अचानक हमें पकड़ लेती। और जब हमारे लाख बार छटपटाएं भी ना, तो एक चुलू, चुलू यानी होता है थोड़ा सा, चलू भर पानी होता है, थोड़ा सा सर में कड़वा तेल तो सिर में डाल ही देती थी। हम रोने लगते और बाबूजी उस पर बिगड़ खड़े होते, तब वह हमारे सिर में तेल बोत कर हमें उबट कर ही छोड़ती। यानी कि जब हम रोने लगते तो बाबूजी उस पर बिगड़ खड़े होते थे, यानी बाबूजी गुस्सा आ जाता था, पर वह हमारे सिर में तेल बोत करें, तेल लगाकर हमें उबट कर ही छोड़ती थी। यानी हमें वो सब यानी कि तेल लगाकर ही हमें छोड़ती थी, उससे पहले नहीं छोड़ती थी। फिर हमारी नाभि, नाभि जो पेट में होती है ना, यहाँ सूंडी होती है, उसे बोलते हैं नाभि। जब हमारी नाभि और लिलार, लिलार होती ललाट, ललाट में काजल की बिंदी लगाकर चोटी गूंथती और उसमें फूलदार लठ बांधकर रंगीन कुर्ता टोपी पहना देती। यानी कि देखो ध्यान रखना, नाभि में और ललाट में क्या लगाती, एक काजल का टीका लगाती जिससे बच्चे को नजर नहीं लगती है। और फिर हमारी क्या करती, वो चोटी गूंथती और फिर उसमें फूलदार लट बांधकर रंगीन कुर्ता टोपी पहना देती और फिर उसमें एक फूल का एक रबड़ डाल करके उसके में कुर्ता टोपी, फिर हमें रंगीन कुर्ता टोपी पहना देती थी।
हम खासे कन्हैया बनकर बाबूजी की गोद में सिसकते सिसकते बाहर आ जाते। और जब बाबूजी बाहर रहते हैं, जब मैया हमें चोटी हमारी बूंद देती है, रंगीन कुर्ता टोपा पहना देती है, तो हम कैसे बन जाते, कन्हैया कृष्ण जी जैसे लगते और हम बाहर सिसकते सिसकते बाबूजी की गोद में आ जाते थे। बाहर आते ही हमारी बाट जोहने वाला जोहने वाला बालकों का एक झुंड मिल जाता। बाट जोना यानी कि उनके इंतजार में, यानी कि बाहर जैसे हम आते तो कुछ बच्चे, कुछ दोस्त मेरे वो हमारे इंतजार में बाट में रहते कि कब आएगा और कब हम खेलने जाएंगे। तो बाहर आते हमारी बाट यानी हमारी इंतजार जोहने वाले, हमारा इंतजार करने वाले बालकों का एक झुंड हमें, एक झुंड यानी समूह हमें मिल जाता था। हम उन खेल के साथियों को देखते ही सिसकना भूलकर बाबूजी की गोद से उतर पड़ते और हम और अपने हम जोलियों के दल में मिलकर तमाशे करने लग जाते थे। यानी कि जब हम माँ मुझे अचानक पकड़ लेती थी तेल लगाने के लिए तो पिताजी बिगड़ जाते, तो हमें तेल लगा करने के बाद में, चोटी गूंथने के बाद में, ललाट में और नाभि में तिल काजल की बिंदी लगा करके, हमें रंगीन कुर्ता पहना करके, फूल का एक रबड़ सा पहना करके फिर छोड़ते थी। हम सिसकते हुए बाहर पिताजी की गोद में आ जाते और जैसे गोद में आते तो बाहर एक झुंड हमें हमारे दोस्तों का मिल जाता, तो हम सिसकना भूल जाते और पिता की गोद से उतरकर, पिता की गोद से उतरकर हम झोलियों के दल में, यानी कि हम जैसे बच्चों के, यानी कि हम झोलियाँ नहीं मेरे बरोबर के छोटे बड़े बच्चों के बच्चों के दल में मिलकर के तमाशे करने लगते। तमाशे भी ऐसे वैसे नहीं, तरह तरह के नाटक। चबूतरे का एक कोना ही नाटक घर बनता। इन नाटक का, इन तमाशे, इन तमाशा करते हैं, तमाशा खेल दिखाते उस प्रकार से। तो नाटक होता है ना, चबूतरे का एक कोना ही क्या हो जाता, नाटक का घर बनता था। बाबूजी जिस छोटी चौकी पर बैठकर नहाते थे वही रंगमंच बनती। यानी कि नाटक चबूतरे का एक कोना तो नाटक का घर बन जाता। चबूतरे का चबूतरा होता है ना, चबूतरा होता है, बाहर बना देते हैं ऐसे, तो एक गोना तो क्या बन जाता, नाटक का घर बन जाता। फिर बाबूजी जिस छोटी चौकी पर बैठकर, जो चौ, चौकी होती है ना जिस पर बैठ करके नहाया जाता है, वही हमारी रंग, रंगमंच बन जाती। ये हमारी रंगमंच चौकी बैठ गई, ठीक है। उसी प्रकार उसी पर सरकंडे से खंभों का कागज का चंदोवा तानकर मिठाइयों की दुकान लगा देते। यानी चंदोवा क्या होता है, कपड़ा होता है, यानी कि पर्दे के लिए जो कपड़ा टांगते हैं, पर्दे के लिए कपड़ा प्रयोग करते हैं ना, तो चौकी पर डाल करके इस प्रकार से कपड़ा डाल देते, फिर वहीं पर क्या लगा देते हैं, तान करके मिठाइयों की दुकान लगा देते हैं और यहाँ मिठाइयों की दुकान लगा देते थे इस प्रकार से। तो ध्यान देना वापस, बाबूजी जिस चौकी पर बैठकर नहाते थे, यानी चबूतरे का एक कोना तो नाटक का घर बन जाता, तमाशे का घर बन जाता, और बाबूजी जिस छोटी चौकी पर बैठकर नहाते थे वही हमारी रंगमंच बन जाती, और उसी पर सरकंडे के खंभों का कागज का चंदोवा तानकर मिठाइयों की दुकान लगा देते थे।
उसमें चिलम के खोचे पर कपड़े के थालों में ढेले के लड्डू, पत्तों की पूरी कचौरियाँ, गिल्ली मिट्टी की जलेबियाँ, फूटे गड़े के टुकड़ों के पता, बतासे आदि मिठाइयाँ सजाई जाती। देखो तमाशे कैसे हो रहे, क्या हो रहा है, चिलम के खोचे पर तो कपड़े के थालों में तो ढेले के लड्डू हो जाते, मिट्टी के लड्डू हो जाते, और पत्तों की क्या हो जाती, पूरी कचौरियाँ हो जाती, गिल्ली मिट्टी की क्या हो जाती, जलेबियाँ हो जाती, और फूटे गड़े के टुकड़े के क्या हो जाते, पतासे हो जाते, बतासे हो जाते। ये तो मिठाइयाँ होती उनकी। ठिकरों के बटखेरे और जस्ते के छोटे छोटे टुकड़ों के पैसे बनाते हैं, यानी कि ठिकरों के बटखेरे बटखरे और जस्ते के छोटे छोटे टुकड़ों क्या बना देते हैं हम लोग, पैसे बना देते थे। हम ही लोग खरीदार और हम ही लोग दुकानदार। अब और तो अलग से कौन आएगा, तो हम ही लोग तो क्या होते, दुकानदार होते, और हम ही लोग क्या होते, खरीदार होते। बाबूजी भी दो चार गोरखपुरियां पैसे खरीद लेते थे, यानी कि दो चार पैसों की गोरखपुरियां भी बाबूजी भी खरीद लेते। बाबूजी बच्चे बन जाते हैं, बच्चों को खिलाने के लिए बच्चा तो बनना ही पड़ता है, अभी ध्यान रखना। थोड़ी देर में मिठाई की दुकान बढ़ाकर हम लोग घरौंदा बनाते थे, यानी मिठाई की दुकान कुछ समय बाद वह खेल समाप्त करते और फिर क्या बनाने लगते, घरौंदा बनाने लगते। धूल की मेड़ दीवार बनती, यानी धूल की मेड़ तो क्या बन जाती, दीवार बनती, और तिनकों का छप्पर, यानी तुनकों का जो जैसे कोई, जैसे हम कहते हैं ना सरसों का जो डांकला बोलते हैं गांव में, उसको तोड़कर तिनका बोलते हैं। जैसे ये मान लो लकड़ी का है तो इसको तुनका बोलेंगे, छोटा सा होगा तो। दातुन के खंबे और दातुन को खंबे बना देते। दिया सलाई की पेटियों की किवाड़ और दिया सलाई को पेटियों की किवाड़ बना देते। घड़े के मुहड़े की चूल्हा चक्की बना देते। दिए की कढ़ाई और बाबूजी की पूजा वाली आचमनी कलछी बन जाती। ये ध्यान रख लेना थोड़ा सा। पानी के घी, धूल के पिसान, बालू की चीनी, चीनी से हम लोग जोनार, जोनार होता है आ, दावत, जिसे कहते हैं भोज, भोज या दावत तैयार करते। हम ही लोग जोनार, हम ही लोग जोनार करते, दावत देते, और हम ही लोग जोनार बैठती और हम ही लोग जीमने के लिए बैठ जाते थे। जब पंगत बैठ जाती थी तब बाबूजी भी धीरे धीरे आकर पांत के अंत में जीमने के लिए बैठ जाते। और जब पंतंग पतंग पंगत बैठती ना, पंगत होती है जब लाइन से बैठ जाते ना, इस प्रकार से पंगत बोलते हैं उसे, तो लाइन से बैठ जाते हैं तो पिताजी भी अंत में आकर के बैठ जाते थे। उनको बैठते देखते ही हम लोग हंसकर घरौंदा बिगाड़कर भाग चलते थे। और जैसे पिताजी बैठते तो हम लोग क्या करते, हंसते और घरौंदा को बिगाड़ देते हैं, फोड़ देते उसे और वहां से भाग जाते थे। वह भी हंसते हंसते लोटपोट हो जाते और कहने लगते, फिर कब भोज होगा भोलानाथ। अब लेखक क्या कह, अब लेखक के पिता क्या कह रहे हैं, जब हम हंसते हंसते लोटपोट हो जाते तो पिताजी भी कहने लगते कि भोलानाथ अब तो बता दे कि भोज कब होगा, यानी कि जीमना कब होगा।
जीमना कब होगा? भोलानाथ किसका नाम है? शिव पूजन साई जी के क्या है? बचपन का नाम है, बचपन का नाम है। तो आया समझ में कुछ? तो पहले तो पिता का प्यार आया। पहले तो एक गांव की पंक्ति थी, क्या क्या कहा गया? जहां लड़कों का समूह होता है वहां तो मर्दंग बजते हैं, और जहां बुढ़ों का संग होता है वहां खर्चे का तंग होता है। ये तो दो पंक्तियां थी, ये तो लेखक ने अपनी तरफ से यानी गांव के ग्रामीण अंचल में किस प्रकार से होता है वह सब दिखाया गया था। उसके बाद बताया जाता है कि लेखक को बचपन में किस प्रकार से तो अपने पिता आ, सॉरी आ, पिता के बारे में बताया गया था कि सुबह उठकर जल्दी से नहा लेते और पूजा पाठ करने बैठते। जब वो रामायण पाठ पढ़ते तो मैं शीशे में अपना आईने में अपना चेहरा देखा करता, वो मेरी तरफ देखते मुस्कुरा कर मैं उसे नीचे रख देता। फिर हजार नाम राम बही में राम नाम लिखते, पाँच सौ बार पाँच राम नाम लिख करके उसमें आटे में गोले रखते और गंगा जी के गंगा जी में मछलियों को आटा डालने जाते थे और आते समय मुझे पेड़ की डाली पर झुलाया करते थे। जैसे हम आते, पिता के साथ में आता, बाबूजी के साथ में आता तो घर के आंगन बैठ करके भोजन के लिए तैयार रहता। ठीक है, जब भोजन होता तो पिताजी चार चार दाने डाल करके मुंह में डालते और मैया कहती तुम मर्दों को क्या जानो कि बच्चों को खाना कैसे खिलाया जाता है, और माता के खाने माता के माता के खिलाने से बच्चे का पेट भी भर जाता है। तो माता क्या करती है, छोटे छोटे कोरे बना देती है कि ये तोता, ये मैना, ये कबूतर, ये हंस और ये मोर, और फिर उनको वो कहते जल्दी जल्दी खा ले वरना ये उड़ जाएंगे। तो लेखक कहता है कि मैं उन्हें उड़ाने का मौका नहीं देता, मैं जल्दी से चिड़ियों को क्या कर जाता, चटे कर जाता था। ठीक है, और जैसे ही इतना करने के बाद में जब हम मैं काठ की लकड़ी का घोड़ा लेकर बाहर निकलता तो माँ अचानक मुझे क्या कर लेती, पकड़ लेती, पकड़ करके मेरे कड़वा तेल, सरसों का तेल सर में लगाती। तो हम क्या करते, रोने लगते तो पिताजी उस पर बिगड़ जाते। तब उनमें सरसों का तेल लगाने के बाद में वो मेरे एक चोटी बांधती, चोटी में एक फूल का एक रबड़ सा बांध देती और नाभि में और ललाट में एक काजल का तिलक लगा करके रंगीन कुर्ते पजामे पहना देती। जैसे हम ऐसे लगते जैसे कन्हैया, और हम सिसकते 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 कहाँ आ जाते, पिता के बाहर गोद में आ जाते। गोद में आता देखता हम झोलियाँ लड़के बहुत सारे मेरे जैसे दोस्त बहुत सारे मेरा इंतजार कर रहे होते हैं, मैं सिसकना भूल करके उनके साथ खेलना लग जाता हूँ। तो सब सबसे पहले चबूतरे का जो एक कोना होता है उसे नाटक का घर बनाया जाता है। उसके बाद उसमें ही आ, क्या कहते हैं ना, बहुत सारे ऐसे मिठाइयों की दुकान लगा देते हैं, चंदोवा सा लगा देते हैं, कागज का एक पर्दा सा लगा देते हैं जिसे चंदोवा बोला जाता है। तो ऐसे लगा कर मिठाई की दुकान लगाते हैं। फिर उन तो खत्म होने के बाद में फिर दूसरा घरौंदा बना लेते हैं। उस घरौंदे में भी जब पिता अंत में जीमने के लिए बैठ जाते हैं तो बच्चे क्या करते हैं, सभी हंसते हुए उस घरौंदा को बिगाड़ करके भाग जाते हैं। और पिताजी अंत में क्या कहते हैं, हंसते हंसते क्या कहते हैं कि भोलानाथ बता अब कब जीमना होगा, कब मैं जीमने के लिए बैठूं। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को बहुत अच्छा समझ में आ गया होगा। तो इस सेशन में बढ़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.